Hello friend, welcome to Aspirant IAS. And देखिए, thehindu से एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ था यहाँ पे कि सर्विस चार्ज से रिलेटेड। सर्विस चार्ज क्या होता है? सर्विस चार्ज को बैन कर दिया गया है फ़िलहाल इंडिया में, और इससे रिलेटेड नई गाइडलाइन जो लाई गई हैं उनके बारे में थोड़ा देखेंगे। एंड यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले तो ये होटल और रेस्टोरेंट में आपने कभी खाना खाने गया हो अगर आपने, तो वहाँ पे देखते हैं कि आप पेमेंट करते हैं किसी चीज़ का, जैसे कि आपने सब्जी खाया, रोटी खाई, चावल खाया, ठीक, तो दो सौ रुपये दिए आपने। और उसके बाद क्या होता है कि इसमें कुछ टैक्स लगा जाता है। मान लीजिए अट्ठारह परसेंट का जीएसटी लगता है और यहाँ पे आपने टोटल खाना दो सौ रुपये का खाया, तो अट्ठारह परसेंट टैक्स लगने के साथ अट्ठारह दूना छत्तीस, ठीक है, दो सौ छत्तीस रुपया हो जाता है आपका टोटल। लेकिन इसके बाद भी सर्विस चार्ज होटल और रेस्टोरेंट या फिर बार पब्स जो होते हैं वो ऐड कर देते हैं इसमें। ये किस वजह से होता है? देखिए, वहाँ पे जो वेटर होते हैं खाना खिलाने वाले, उसके अलावा आप जो बैठ के वहाँ पे खाना खाते हैं, एसी का मज़ा ले रहे हैं, फ्री का पानी पी रहे हैं, इन सब चीज़ों के चक्कर में अक्सर इन सबको जोड़ दिया जाता है सर्विस चार्ज के रूप में, ओके। और उसके बाद रोस्ट जो होटल और रेस्टोरेंट होते हैं कई जगह पे मनमानी करते हैं, ज़बरदस्ती लेते हैं, और कई लोगों द्वारा विरोध करने पर कि ये एक्स्ट्रा चार्ज कहाँ से ऐड कर दिया जा रहा है, इस पर बहुत सारा घमासान भी मचा। तो अभी फ़िलहाल उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने क्या किया है, इस पर बैन लगा दिया गया और कहा गया कि अब होटल और रेस्टोरेंट कोई भी ऐसा शुल्क नहीं लगा पाएंगे, या फिर इसके अलावा कोई और शुल्क लगा दें, या फिर लिख दे कोई वहाँ पे बिल जब आपका जनरेट हो तो वहाँ पे लिख दिया जाए कि water charge, okay, water charge या फिर एसी चार्ज, इस नाम पे ऐसा कोई भी आपसे कोई वसूली नहीं की जाएगी, ठीक है। जो आपका बिल होगा, जो खाने का कीमत है, सिर्फ वही देना होगा। अगर रेस्टोरेंट और होटल को लगता है कि उनका पड़ता नहीं पड़ रहा है तो एक काम करें कि वो सौ रुपये की जो सब्जी है उसको बढ़ा के एक सौ दस रुपया कर दें, ओके, ये कर सकते हैं, लेकिन अलग से चार्ज नहीं ले सकते हैं। इससे समस्या भी आगे उत्पन्न हो सकती है। अभी कहा जा रहा है कि शुल्क का भुगतान करने के लिए अक्सर उन लोगों को, कई लोगों को मजबूत, मजबूर किया गया। इसकी वजह से उपभोक्ता संरक्षण मंत्रालय में उनको, उन्होंने शिकायत दर्ज की। इसी शिकायत के आधार पर कहा गया कि पंद्रह, पाँच से पंद्रह परसेंट के बीच अक्सर ये लगा दिया जाता है, टिप के रूप में जोड़ दिया जाता है। इसके वजह से कई जगह जैसे कंप्यूटर आधारित बिल जनरेट होता है तो वहाँ डिफ़ॉल्ट रूप में ही ऐड किया जाता है कि पंद्रह परसेंट तो फिक्स कर दिया जाता है कि जितना भी बिल जनरेट होगा तो उसमें पंद्रह परसेंट फिक्स कर दो कि सर्विस चार्ज ऐड हो हर बिल में।
लेकिन अब नया दिशा निर्देश के अनुसार किसी अन्य नाम के तहत भी इस प्रकार का टिप नहीं लेना चाहिए इन लोगों को। अगर लेना ही है तो या तो उत्पाद की कीमत में वृद्धि कर दीजिए या फिर जो व्यक्ति, जो कंज्यूमर है, कस्टमर है, उसके विवेक के आधार पर छोड़ दीजिए कि उसका मन करेगा तो देगा, नहीं तो नहीं देगा। जैसे आप कभी-कभी होता है रेस्टोरेंट में जाके खाना खाते हैं तो वहाँ पे जो बारटेंडर होते हैं या फिर जो भी लोग होते हैं वहाँ पे आप उनको दस पाँच रुपये दे देते हैं, बीस रुपये दे देते हैं टिप के तौर पे, जो आपको खाना खिलाते हैं या फिर पानी पिलाते हैं। अब अगर इस प्रकार का कोई भी हरकत किया जाता है सर्विस चार्ज लेने के लिए तो उसको अनुचित व्यापार अभ्यास माना जाएगा और उसको क्राइम कहा जा सकता है। ओके, और अब सिर्फ जो उत्पाद की कीमत है प्लस टैक्स ही देना होगा, इसके अलावा कोई भी चीज़ वसूल नहीं की जा सकती। लेकिन अगर ध्यान रखिएगा कि अगर उत्पाद की कीमत में इन इस चार्ज को ऐड कर दिया जाता है तो उससे क्या होगा कि उत्पाद की कीमत बढ़ जाएगी। इससे ये हो सकता है कि महँगाई दर में वृद्धि हो जाए। ओके, महँगाई दर में भी वृद्धि हो सकती है इसके वजह से कि पहले होटल में खाना खाना सौ रुपया था, अब एक सौ दस रुपया हो गया। इसके वजह से ये उत्पाद की कीमत बढ़ा सकता है। और इससे क्या होगा कि ये होटल रेस्टोरेंट में जाके खाना खाने वाली चीज़ें भी प्रभावित हो सकती हैं, लोग जाना कम कर सकते हैं, इसकी वजह से अर्थव्यवस्था पर भी प्रभाव पड़ सकता है। इसके लंबे प्रभाव होते हैं, इकोनॉमिक्स क्या बहुत लंबे डायमेंशन होते हैं। ओके, नेशनल रेस्तरा एसोसिएशन जो है उसने क्या कहा है कि उनको पहले तो शिकायत की गई कि बहुत ज़्यादा शिकायतें आ रही हैं, आप इस पर काम करिए। तो इन्होंने क्या जवाब दिया कि सेवा शुल्क का भुगतान करने के लिए मजबूर नहीं किया जा रहा है, लेकिन ऐसी मामले बहुत सारे आए जहाँ पे मजबूर किया जा रहा था। अभी आगे कहा जा रहा है कि सेवा शुल्क से सरकार को अतिरिक्त राजस्व प्राप्त होता है। ओके, एंड रेस्तरा ग्राहक से जो शुल्क वसूल करता है उस पर कर भुगतान करते हैं। ये कैसे होता है एक्सेल में देखिए, अभी फ़िलहाल क्या किया जा रहा था कि जैसे मान लीजिए आपने 200 का खाना खाया प्लस छत्तीस रुपया जीएसटी दिया अगर 18% के आधार पे, तो 236 हुआ। अब यहाँ डिफ़ॉल्ट रूप में क्या किया जाता है, कंप्यूटर के माध्यम से 10% ऐड किया जा रहा था, तो क्या हो जा रहा था, तेईस दशमलव छः रुपया अलग से बन जा रहा था। अब ये तेईस रुपया इस दो सौ छत्तीस रुपया में जुड़ जा रहा था, तो ये हो जा रहा था करीब दो सौ छप्पन रुपया। तो इतना ज़्यादा बिल बन जा रहा था। दो सौ रुपया का आप खाना खा रहे हैं और आपको छप्पन रुपया टैक्स के आधार पे देना पड़ रहा है। तो इससे क्या हो रहा था कि गवर्नमेंट को भी देखिए छत्तीस रुपये पे आप मान लीजिए कि दस परसेंट लगा रहा है तो थ्री पॉइंट सिक्स रुपीज़ जो हो गया, अगर दस परसेंट के आधार पर दस परसेंट लगाया जा रहा है सर्विस चार्ज तो थ्री पॉइंट सिक्स रुपीज़ जो हुआ वो गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में अलग से मिल गया। ओके, आप यहाँ पे मैथमेटिक्स समझ रहे हैं ना, तो इस प्रकार से फ़ायदा हो रहा था गवर्नमेंट को भी। लेकिन अब क्या है कि अब हेल्पलाइन उपलब्ध करा दिया गया है और अगर किस इस प्रकार की मामले फिर से देखे जाते हैं तो उसको क्रिमिनल ऑफेंस माना जाएगा और इसके लिए दंड भी दिया जा सकता है।